Hello दोस्तों, एक नए वीडियो में आप सभी का फिर से स्वागत है। दोस्तों, whatsapp में आप जब भी अपना डीपी लगाते हो, फ़ोटो लगाते हो, तो वो पूरी तरह से नहीं लगता है, कुछ हिस्सा whatsapp में आपका कट जाता है। कहने मतलब है जब भी आप डीपी लगाओगे तो वो पूरी तरह से नहीं लगता है, कुछ हिस्सा crop हो जाता है। इस तरह से या तो आपको ऐसे फ़ोटो लगाना होगा, नीचे का हिस्सा कट जाएगा, या तो फिर ऐसे लगाना होगा, ऊपर का हिस्सा कट जाएगा, या फिर आपको ऐसे सेंटर में लगाना होगा, नीचे से भी कुछ कट जाएगा, ऊपर से भी कुछ कट जाएगा। अब सवाल उठता है कि full dp यहाँ से यहाँ तक ये पूरा फ़ोटो आप कैसे लगाओगे? तो आज की इस वीडियो में आप यही जानोगे कि पूरा फ़ोटो whatsapp में कैसे लगाते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले प्ले स्टोर में जाएंगे और एक app डाउनलोड कर लेंगे जिसका नाम है मीडिया crop. ये app आपको इंस्टॉल कर लेना। मैंने इंस्टॉल कर रखा है, आपको इंस्टॉल करना है। तो चलिए मैं सीधा app को ओपन करके आपको दिखाता हूँ कि किस तरह से इसका इस्तेमाल करके आप whatsapp में अपना पूरा फ़ोटो लगा सकते हो। तो इसको ओपन करेंगे, app ओपन हो चुका है। यहाँ पे देखिए दोस्तों, पांच ऑप्शन दिए हुए हैं, photo, adjust, align, edit, save. मैं बारी बारी से सबके बारे में आपको बताऊंगा। सबसे पहले फ़ोटो में जाना है। यहाँ पे भी तीन ऑप्शन दिए हुए हैं। न्यू, न्यू का मतलब ये पहला जो ये पूरा वाइट दिख रहा है जहाँ पे कुछ भी नहीं है, तो जब भी आप न्यू क्लिक करोगे तो ये इस तरह से आ जाएगा न्यू। फिर सेलेक्ट फ़ोटो, सेलेक्ट फ़ोटो पे क्लिक करोगे तो ये आपको सीधा गैलरी में ले जाएगा, जहाँ से आपको फ़ोटो लेना है, जिसको आपको crop करके एडजस्ट करके whatsapp में लगाना है। टेक फ़ोटो मतलब ये कैमरा आपका ऑन हो जाएगा और डायरेक्ट आप अपना फ़ोटो क्लिक करके यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हो। तो सेलेक्ट फ़ोटो में जाएंगे, यहाँ से एक फ़ोटो ले लेंगे। ये देखिए दोस्तों, फ़ोटो आपका आ चुका है फ्रेम के अंदर। अब चलिए दूसरे ऑप्शन पे जाते हैं, एडजस्ट। एडजस्ट में जाएंगे, ओनली इनसाइड शेप, इसको क्लिक कीजिएगा तो इनसाइड का जो शेप है सिर्फ वही रहेगा। फिट टू फ्रेम, इसको जब आप क्लिक कीजिएगा तो इस तरह से पूरा फ्रेम में आ जाएगा। लेकिन जब आप whatsapp में लगाइएगा तो ये कुछ हिस्सा देखिए crop हो गया है, ऊपर का हिस्सा भी crop हो गया है, नीचे का भी कुछ हिस्सा crop हो गया है। ये पूरी तरह से नहीं लगेगा, तो आपको इसमें नहीं करना है। फिट टू सर्कल, ये जो गोल सर्कल है इसके अंदर ही रहेगा। फिट टू स्क्वायर, आपको फिट टू स्क्वायर में जाना है, इसमें ही आपको फ़ोटो एडजस्ट करना है फिट टू स्क्वायर में और डीपी में लगाना है। तो ये full photo आपका whatsapp में लग जाएगा। अब यहाँ पे देखिए राइट साइड में वाइट वाइट कुछ हिस्सा बच गया है, इधर भी कुछ हिस्सा बच गया। अब इसको कैसे फिल करें, तो इसको फिल करने के लिए एडिट में जाएंगे। अलाइन मतलब तो आप जानते ही हैं कि किस तरह से फ़ोटो को सेंटर में रखना है, align rotate right, rotate left, ये करना है। तो अलाइन को छोड़ देते हैं, एडिट में चलते हैं। यहाँ पे देखिए शेडो, इसमें क्लिक करेंगे तो इसका शेडो बन जाएगा। ये देखिए इसका साइड में शेडो दिख रहा होगा। तो अलाइन में जाके इसको हम सेंटर में कर देते हैं, ये सेंटर में आ गया। फिर से एडिट में जाएंगे, इसको हटा देंगे शेडो। अब देखिए वाइट बॉर्डर, इसको हम क्लिक करेंगे तो साइड में बॉर्डर आ जाएगा। अब देखिए बैकग्राउंड ब्लर का एक ऑप्शन दिया हुआ है, इसको क्लिक कीजिएगा तो इसका ये जो साइड वाला जो एरिया दिख रहा है वो ब्लर हो जाएगा। किस तरह से होगा चलिए दिखाते हैं। ये देखिए इस तरह से हो जाएगा, बैकग्राउंड भी फिल हो गया, फोटो भी आपका मिडिल में है। एडिट में जाएंगे, इसको भी हटा देंगे। अब देखिए बैकग्राउंड कलर, तो ये जो बैकग्राउंड साइड वाला है यहाँ पे आप कलर भी दे सकते हैं, बैकग्राउंड इमेज भी दे सकते हैं, फ़ोटो फ्रेम भी दे सकते हैं। तो चलिए मैं आपको फ़ोटो फ्रेम दिखा देता हूँ। बैकग्राउंड कलर नॉर्मली वही सब रहता है। ये देखिए इस तरह से कोई सा भी कलर आप ले सकते हो। बैकग्राउंड इमेज, तो बैकग्राउंड इमेज आप कुछ भी दे सकते हो। यहाँ पे कुछ ऑप्शन आ जाएंगे। ये देखिए इतने सारे हैं, कोई सा भी इसमें आप लेकर दे सकते हो। मैं आपको क्रिसमस का एक दिखा देता हूँ। ये देखिए इस तरह से ये टोटल एडजस्ट हो गया। आप कोई सा भी एक फ़ोटो लेकर लगा सकते हो। बगल में देखिए पैटर्न दिया हुआ है, इसमें क्लिक करेंगे, यहाँ देखिए इतना सारा खूबसूरत खूबसूरत पैटर्न दिया हुआ है जो आपका बैकग्राउंड में नज़र आएगा। आप कोई सा भी पैटर्न ले सकते हो। मैं एक लेकर आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए पैटर्न आ गया फोटो बैकग्राउंड में। फिर से बैक जाएंगे, एडिट में जाएंगे, तो बैकग्राउंड कलर आपने देख लिया, बैकग्राउंड इमेज आपने देख लिया, फ़ोटो फ्रेम अब आप देख लो। फ़ोटो फ्रेम में जाएंगे, ये देखिए इतना सारा दिया हुआ, आप कोई सा भी एक फ्रेम ले सकते हो। मैं ये, ये स्प्रिंग 45 फ्रेम ये लेके दिखाता हूँ। ये देखिए किस तरह से फ्रेम में ये आ गया। ये मुझे नहीं लेना है तो मैं बैक जाऊंगा।
फिर से एडिट में जाएंगे और सबसे बेस्ट जो मुझे लगता है बैकग्राउंड के लिए वो बैकग्राउंड को ब्लर करना। तो यहाँ देखिए बैकग्राउंड ब्लर का ऑप्शन दिया हुआ है, इस पर आप टिक कर देंगे, बैकग्राउंड आपका ब्लर हो गया। अब हम फ़ोटो को सेव कर लेंगे। सेव का ऑप्शन नीचे में दिया हुआ है, राइट कॉर्नर में सबसे नीचे। सेव पे क्लिक करेंगे तो दो ऑप्शन आ जाएंगे, सेंड टू प्रोफाइल और save photo. Send to profile का मतलब होता है ये डायरेक्ट आपको whatsapp पे ले जाएगा, आप यहाँ से फ़ोटो सीधा whatsapp पर लगा सकते हो। और सेव फ़ोटो ये आपका गैलरी में सेव हो जाएगा, उसके बाद आप वहाँ से फ़ोटो को लगा सकते हो। तो मैं सेव फ़ोटो ही करता हूँ। तो सेव फ़ोटो पे जब हम क्लिक करेंगे तो एक पाँच सेकंड का ऐड आएगा, वो ऐड आपको देखना है, उसके बाद फ़ोटो ऑटोमेटिक गैलरी में सेव हो जाएगा। तो सेव फ़ोटो पे क्लिक करेंगे।
This.
यहाँ पे देखिए क्रॉस का निशान सबसे ऊपर में राइट कॉर्नर में दिया हुआ है, इसको हम क्रॉस पे क्लिक करेंगे। ये प्रोसेसिंग हो रहा है, फ़ोटो हमारा गैलरी में डायरेक्ट सेव हो जाएगा। फ़ोटो हमारा सेव हो चुका है। देखिए ऊपर में लिखा गया saved on the photo gallery album media crop. Okay करेंगे। अब चलिए सीधा whatsapp में चलते हैं और आपको हम दिखाते हैं किस तरह से फ़ोटो लगाया जाता है। गैलरी में जाएंगे, ऑल फ़ोटो में जाएंगे। देखिए ये फ़ोटो हमने अभी सेव किया, इसको हम सेलेक्ट कर लेंगे। ये देखिए पूरा फ़ोटो आ गया ना। डन पे क्लिक करेंगे, ये हमारा whatsapp में पूरा फ़ोटो फुल फ्रेम में लग गया। तो दोस्तों इस तरह से आप अपना पूरा फ़ोटो whatsapp में लगा सकते हो। होप you guys video आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, वीडियो पे comment करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।